पहले मैंने यहाँ पर तीन इस तरह के कच्चे केला लिया है अब हम इसे कटेंगे दोनों साच से पहले हम इस तरह से कट कर लेंगे और फिर हम इसे छील लेंगे तो इसी तरह हमें सारे केले को छील लेना है तो यह देखिए मैंने सारे केले को छील लिया है अब हम इसे कटें कट कर लेना है और इसके बाद तुरंथ ही हमें खल्दी और नमक वाला पानी में हम केले को डाल देंगे इसे हमारा केला काला नहीं पड़ेगा और हमारा जो हाथ है ना केला का कस्त से वह भी कला नहीं पड़ेगा मतलब हाथ में किला का कस नहीं लगेगा तो इसी तरह हमें डूबो के रखना है किले को तब तक हम दूसरा तयारी कर लेते हैं इसके साथ में मैंने लिया है दो मीडियम साइज के आलू और मैंने इसे इस तरह से कट कर लिया है साथ में लिया है हमने एक मीडियाम साइज प्याज एक छोटा टमाटर, तीन हारी मिर्ची, थोड़ सी करी के पत्ते, एक चम्मच अद्रक का पेस्ट और एक चम्मच लसुन का पेस्ट थोड़ा सा खरा मसाला भी लेंगे, एक लाल मिर्च, एक तेज पत्ती, एक टुकड़ा दलचीनी, दो छोटी इलाईची, चार लॉंग, सुखा मसाला में हम लेंगे हाप चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, हाप चम् जीरा पाउडर और क्वाटर चम्मच हिंका पाउडर इसके बाद हम आलू और केले को हलका गुल्डेन ब्राउन फ्राई करेंगे तो मैंने आलू को पहले से ही फ्राई कर लिया है और केला भी हमारा फ्राई हो गया है ताकि वीडियो जादा लंबा ना हो जाए इसके लिए मैंने पहले से फ्राई कर लिया है अब हम इसे निकाल लेंगे अभी तक अगर मेरे चनल को आप लोग उने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्रीज मेरे चनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए इसके बाद हम डालेंगे इसमें एक छोटी चम्मच, सादा जीरा और जो हमने खरा मसाला लिया था वो भी अब हम इसमें डाल देंगे लाल मीर्च, तेजपत्ती, डालचीनी, इलाइची और लॉंग को हम बाद में डालेंगे हिंका पाउडर भी डाल देंगे अब हम इसमें प्याज डालेंगे इसके बाद हम लॉंग डालेंगे लॉंग को कभी भी direct oil में ना डाले तो अच्छा है कभी-कभी लॉंग छिड़क के हमारे face पे भी आ सकता है तो आप इस बात का ध्यान दे इसलिए मैंने लॉंग को बाद में डाला इसके बार प्याज को हमें golden brown होने तक fry कर लेना है तो प्याज हमारा 90% करीब हो गया है अब हम इसमें add करेंगे अद्रक का paste और लसुन का paste और इसे भी हमें एक मिनिट तक भून लेना है प्याज के साथ में इसके बाद हम add करेंगे करी के पत्ते हरी मिर्च अब हम इसमें टमाटर भी डाल देंगे थोड़ सा मिला लेंगे और फिर हम इसमें add करेंगे स्वात के अनुसार नमक टमाटर डलने के तुरंत बाद ही हमें नमक add कर लेना चाहिए इसमें टमाटर एकदम नरम हो जाते हैं और बहुत ही अच्छे से गल जाते हैं तो हमने इसे मिला लिया है अब हम इसमें सुका मसाला add करेंगे और गैस को इस समय हमें low flame में रखना है बनना हमारा मसाला जल जाएगा या तो फिर आप इसमें एक चम्मच पानी डाल दे और फिर मसाला को अच्छे से भून ले इसमें जो है हमारा मसाला जलेगा नहीं और मसाला को हमें तब तक भूनना है जब तक किना मसाला से ओयल छूटे तो ये देखिए हमारा मसाला से ओयल छूट रहा है मतलब हमारा मसाला बन के तयार हो गया है अब हम इसमें आलू डाल देंगे और आलू को भी मसाला के साथ में मिला के फिर हम इसमें पानी ऐड़ करेंगे अलू और मसाला को हमने यह दिखिए हमारा अलू अच्छे से बॉयल हो गया है कुक्त हो गया है अब हम इसमें केला डाल देंगे फ्रेंज केले के सबजी में बहुत आईरन होता है तो सारा केला हमने इसमें डाल दिया है एक बार मिला आले इसके बाद हम इसे लो फ्लेम में दो मिनीट धक्की रखेंगे दो मिनीट हो गया है अब हम धक्कन को हटाएंगे बहुत ही अच्छा खुश्बू और बहुत ही अच्छा कलर एक बार मिला आले इसे इसके बाद हम इसके उपर से थोड़ सी जीरा पाउडर यानि एक चुटकी जीरा पाउडर और एक चुटकी गरम मसाला पाउडर उपर से डाल देंगे इसे खुश्बू बहुत अच्छा होता है आप अगर धनिया पत्ता खाते हैं तो उपर से थोड़ा हरा धनिया पत्ता इस तरह से डाल दे और इसे अच्छे से मिला ले अच्छे से मिलाने के बाद हम गैस को बन कर देंगे और सबजी को ढखके रखेंगे ग्रेवी इसमें थोड़ा हम रखेंगे जादा क्यूंकि केले के सबजी में बाद में ग्रेवी थोड़ा घना हो जाता है इसके बाद हम इसको एक सार्विंग बॉल में निकाल लेंगे और फिर सार्व करेंगे आप इसे रोटी परठा या राइस के साथ खा सकते हो फ्रेंज रेसिपी अच्छा लगे तो मेरे चनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए